हेलो दोस्तों, kamai ka adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे khaitan chemicals and fertilizer इस कंपनी के बारे में। कंपनी से रिलेटेड काफ़ी निवेशक के कमेंट है, सर यहाँ पर हम बहुत बड़े लॉस में हैं और कुछ निवेशक एग्जिट करने के भी तैयारी में हैं। एंड ऐसे भी कुछ निवेशक थे कि सर हम एवरेज करना चाहते हैं, अच्छे खासे करेक्शन में स्टॉक है तो। तो ज़रूर दोस्तों आप यहाँ पर पूरे डिटेल देखना, क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स आए हैं khaitanchemicals इस शेयर के अंदर, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। पॉइंट टू पॉइंट अंडरस्टैंडिंग कर कर अपने डिसीजन को दोस्तों आप पूरी तरीके से ले सकते हैं। और जितना ज़्यादा डाटा आपके पास होगा उतना ही अच्छी तरीके से आप आगे बढ़ सकते हैं किसी भी कंपनी के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं khaitanchemicals की डिटेल्स। एक एक पॉइंट को अंडरस्टैंडिंग कर कर ही हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि देखिए मेहनत के पैसे हैं तो सही जगहों पर लगने चाहिए और कंपनी के अंदर भी कोई ना कोई वैल्यू हो तभी निवेश करना चाहिए। ऐसा नहीं कि कंपनी में कुछ दिखाई नहीं देता हो तो उसमें मतलब नहीं है पैसा लगाने में। तो चलिए देख लेते क्या डिटेल्स है। सबसे पहले khaitanchemicals के बारे में आपको बताना चाहूँगा, इसके पास ऐसी कौन सी क्वालिटी है जिसे लोग यहाँ पर लगातार निवेश करने के लिए कंपनी के पीछे लगे हैं और इस स्टॉक ने पिछले कुछ समय से मल्टी बैगर रिटर्न भी क्यों कमा कर दिए हैं, मैं आपको उसके पीछे के रीज़न बताना चाहूँगा। यहाँ पर जैसे दोस्तों आप देखें, khaitan chemical and fertilizer is essentially engage in the manufacturing of single super phosphate, यानी कि फर्टिलाइजर बिजनेस में यूज होने वाली चीज़ें हैं। और देखिए दोस्तों कुछ एसिड से रिलेटेड जो केमिकल सेगमेंट में एंड सोया एडिबल्स ऑयल जो होते हैं उसके अंदर भी, तो ऐसे कुछ खास और जो डिमांडेड केमिकल्स है, यानी हम कह सकते हैं इसका जो बिजनेस है वो काफ़ी वैल्यूबल है और बल्क यहाँ पर क्वांटिटी में कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करने का काम करती है। और मैं आपको अभी बता देता हूँ, देखिए इसके प्रोडक्ट क्या है। अभी यहाँ पर हम फर्स्ट प्रोडक्ट के बारे में बात करें khaitanchemicals&fertilizers के, तो केमिकल सेगमेंट से रिलेटेड इसके प्रोडक्ट है। जितने भी वैरायटी यहाँ पर आप देखेंगे केमिकल की, उसके अंदर ऐसे बहुत से केमिकल्स आते हैं। देखिए फूड इंडस्ट्री में लगते हैं, यहाँ पर फार्मा में लगते हैं, टेक्सटाइल में रहते हैं, शुगर इंडस्ट्री में लगते हैं और बहुत से अलग सेगमेंट्स होते हैं केमिकल के। तो नेक्स्ट यहाँ पर कंपनी बिजनेस करती है फर्टिलाइज़र के यहाँ पर सेक्टर में। अभी फर्टिलाइजर्स के अंदर भी आपको पता है, जो इन्होंने बताया कि सुपर फॉस्फेट जो है इनके पास वो काफ़ी क्वालिटी वाला है और बहुत बड़ा प्लेयर है इंडिया में ये khaitanchemicals इसके बिजनेस में। नेक्स्ट जैसे हम यहाँ पर देखें इंटरनेट सर्विसेज भी ये कंपनी प्रोवाइड करती है, इसके पास ये भी एडवांटेज है। एंड नेक्स्ट दोस्तों पैकेजिंग का बिजनेस भी है।
और मैं आपको पिछला रिकॉर्ड बता दूं khaitanchemicals का, तो इस स्टॉक ने लगातार प्रॉफिट दर्ज किया है। मैंने पूरे रिकॉर्ड सभी देखे और मैं आपको अभी वो दिखाऊंगा भी, आप ज़रूर चेक कर कर ही आगे बढ़ना। एंड दोस्तों ये कंपनी पावर सेगमेंट में भी काम करती है। एंड यहाँ पर सोया जो आप देख रहे हैं सोयाबीन से रिलेटेड, उसके अंदर भी इसका अच्छा खासा यहाँ पर बिजनेस है। तो अच्छे खासे बिजनेस के एडवांटेज आपको वैसे ही मिलेंगे जैसे कंपनी के अंदर डिमांड दिखाई दे रही है। और अभी बात करते हैं बिजनेस के बाद में क्या यहाँ पर इसके पास और खासियत है और कंपनी क्यों Beneficial यहाँ पर बनते जा रही है। देखिए इसका एक भी शेयर दोस्तों कहीं पर भी गिरवी नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, देखिए किसी कंपनी में अगर आप निवेश कर रहे हो और उसके शेयर 50-30% गिरवी हो तो उसके अंदर निवेश करना सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि जिसके पास कंपनी शेयर गिरवी रख रही है, अगर उस निवेशक ने at a one time share बेच दिए मार्केट में, उसको जब पैसे की ज़रूरत रहेगी और तब आप नहीं दे पाए, यानी कि जिस कंपनी ने शेयर गिरवी रखे वो दे ना पाई, तो मार्केट में बेच देगा शेयर, और उतने सारे क्वांटिटी बेचने के बाद ऑटोमेटिकली टॉप पर चलने वाला शेयर बॉटम पर आ जाएगा। और देखिए khaitanchemicals&fertilizers इस कंपनी में एक भी शेयर गिरवी नहीं है, ये एक बड़ा एडवांटेज दिखाई देता है। और जैसे कि मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि कंपनी के अंदर जो पॉइंट है, सबसे अच्छे पॉइंट क्या है कि जो यहाँ पर कंपनी का Beneficial परफॉर्मेंस दिखाई देता है वो है मार्केट कैप के हिसाब से जैसा स्टॉक छोटा है वैसे ही उसके अंदर वोलेटिलिटी भी हो सकती है, ये आपको पता होना चाहिए। जितनी दोस्तों आपने पिछले कुछ समय से तेज़ी देखी है khaitanchemicals में, तो उसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग भी होना ज़रूरी है और होता भी है। और उसके पीछे रीज़न क्या होता है, देखिए मैं आपको वो पहले बताता हूँ और बाद में सीधे आ जाएंगे हम, बाकी के पॉइंट डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि khaitanchemicals के अंदर जो निवेशक ने बॉटम लाइन पर, यानी कि जब स्टॉक का यहाँ पर परफॉर्मेंस स्टार्ट हुआ तब जब निवेश किया है तेईस रुपए के करीब हम कह सकते हैं, तो वो तेईस रुपए पर जिसने खरीदा है वो आज कोई ना कोई निवेशक बेचने के बारे में तो सोचेगा ही, और ये हो सकता है। देखिए और स्टॉक के अंदर कोई ऐसा पॉइंट नहीं है जिसे हम यहाँ पर कह सके कि ख़राब है बोलकर। और इस स्टॉक वैल्यूएशन से भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। आप इसके जो रिजल्ट है उसको भी देखना, जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस बार के जो रिजल्ट खराब आए उसी का इम्पैक्ट हमें स्टॉक प्राइस पर भी देखने को मिला है। ऐसे ही किसी स्टॉक में गिरावट नहीं है। देखिए प्रॉफिट बुकिंग के पीछे रीजंस होते हैं और वो रीज़न पता होना चाहिए। और मैं आपको दिग्गज से दिग्गज कंपनियों के कुछ डिटेल दिखाना चाहूँगा। आप चाहे तो बहुत से एग्रोकेमिकल के बारे में रिजल्ट को ऑब्जर्व करना, आप केमिकल इंडस्ट्रीज़ के भी बिजनेस को देखना, जाना, चेक करना, तब आपको पता चले कि उनके भी रिजल्ट उतने कुछ खास नहीं आए हैं। मार्केट में परफॉर्मेंस सभी कंपनी का प्रेशराइज है। इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट हमें तो ज़रूर देखने को मिला है। देखिए, और पिछले रिजल्ट के रिकॉर्ड देखें तो कंपनी ने ठीक-ठाक तरीके से परफॉर्मेंस अपना प्रेजेंट किया। अब बात करेंगे देखिए जो हम जो पहले डिस्कस कर रहे थे पॉइंट पर, वो फंडामेंटल से रिलेटेड। कंपनी पर कर्जा कितना है, 135 करोड़ का कर्जा, और मार्केट कैप के हिसाब से कर्जा यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा नज़र आता है, बट कंपनी लगातार अपने कर्जे को कम करने के पीछे है। कैश अभी 60 करोड़ का है। छोटी कंपनी है, मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ देखिए, क्योंकि निवेशक के माइंड में ये नहीं रहना चाहिए कि हम निवेश कर दे पैसा हमारा बनेगा, हम यहाँ पर कितने भी यहाँ पर पैसे लगा सकते हैं, ऐसा नहीं। हमें समझना पड़ेगा वो कंपनी कैसी है मार्केट कैप के हिसाब से। एंड अभी यहाँ पर मैं आपको इसके quarterly result and yearly performance present करता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि khaitanchemicals&fertilizers का जो क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो कंपनी का हमें डाउन दिखाई दिया और वो मैंने अभी आपको प्रेजेंट किया है। एंड नेट प्रॉफिट में कैसे परफॉर्म किया तो कंपनी का नेट प्रॉफिट सीधा दोस्तों यहाँ पर बहुत ही बड़े यहाँ पर हम परसेंटेज में कह सकते हैं घट चुका है। 17 करोड़ से डायरेक्ट कंपनी 4 करोड़ के प्रॉफिट पर आ गई है, इसलिए बड़ा करेक्शन हमें दिखाई दिया है। एंड ईयरली बेसिस पर देखेंगे तो ईयरली काफ़ी स्ट्रॉन्ग इंप्रूवमेंट है। देखिए दो हज़ार बाईस में, सॉरी इक्कीस में देखिए 480 करोड़ का यहाँ पर सेल्स था, वो 823 हो गया मार्च में, यानी कि डबल परफॉर्मेंस कर कर दिखाया कंपनी ने ईयरली बेसिस पर। और नेट प्रॉफिट में भी कंपनी ने सभी को चौंका दिया। देखिए 24 करोड़ से डायरेक्ट 80 करोड़ का प्रॉफिट हो गया। तो ईयरली बेसिस पर khaitanchemicals का तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है, बट क्वार्टरली बेसिस पर उतना अभी परफॉर्म कंपनी अच्छा नहीं कर पाई है। और आपको यहाँ पर इसके अंदर जो डिटेल्स है वो भी बताना चाहूँगा कि कंपनी ने अब तक यहाँ पर दोस्तों कोई स्प्लिट बोनस वगैरह नहीं दिया है, but company dividend pay out करते हुए नज़र आ रही है। तो इस तरीके से यहाँ पर khaitanchemicals&fertilizers के हम डिटेल देख चुके हैं। और जो एक करेक्शन है वो सीधा दोस्तों कंपनी के रिजल्ट लगने के बाद का ही है, और आप ज़रूर देख सकते हैं इसके अंदर अच्छा खासा मार्केट प्रेशराइज होने के बाद से प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो गया। और ये कंपनी देखिए एक टाइम पर कहाँ पर चलते थे और कहाँ से कहाँ पर आ गई है। इतना ज़्यादा तेज़ी के बाद में तो हम सभी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इतना बड़ा करेक्शन भी होने वाला है। अगर आपने टॉप पर ख़रीदा है तो ये बात थोड़ा यहाँ पर आपको फेस करना पड़ेगी। और ये देखिए यहाँ पर जो सेक्टर है वो कोई ऐसा ख़राब सेक्टर नहीं है, डिमांडेड सेक्टर है और कंपनी में वैल्यू तो ज़रूर नज़र आती है। मैंने आपको सभी पॉइंट बताए कंपनी में जो भी यहाँ पर हमने देखा, बिजनेस सेगमेंट देख लिया, कंपनी के पास क्या-क्या एडवांटेज है वो भी यहाँ पर समझ लिए। तो इन सभी को देखकर आप आगे बढ़ सकते हैं। और जो सेक्टर से देखिए, जैसे कि आपको यहाँ पर पैकेजिंग बिजनेस देखना हो तो पैकेजिंग बिजनेस के बारे में भी आप देख सकते हैं। इनके पास के बहुत से ऐसे जो एडवांटेज है वो आप सभी को मिलेंगे।
जो कंपनी क्वालिटी सर्विसेज प्रोवाइड करती है पैकेजिंग से रिलेटेड भी, उसके अंदर भी बहुत कुछ यहाँ पर इनको बेनिफिट मिलते हुए नज़र आने वाला है। तो ज़रूर फर्दर स्टडी भी करना है इनके बारे में, यानी खैतान केमिकल एंड फर्टिलाइज़र के बिजनेस के पूरे डिटेल्स को आप आगे देखकर और कंटिन्यू कर सकते हैं। यानी कि आप एवरेज करना चाहें तो एवरेज के बारे में भी सोच सकते हैं। और जो डिटेल है देखिए वो मैं तो आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ। अभी डिसीजन लेना आपके ऊपर रहेगा। आप अगर लॉन्ग टर्म के निवेशक है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट कमबैक होगा तब ये स्टॉक और परफॉर्म कर कर दिखा देंगे। अभी यहाँ पर मार्केट की सिचुएशन आप सभी को ये तो पता है कि कैसी है बोलकर। Thank you so much. I hope आप डिसीजंस ये डिटेल्स को देखकर कंटिन्यू ले सकते हैं।